आपको बता रहा हूं जहां पर ISI की बात है वहां पर भारत के खुफिया एजिंसी रॉब भी इसमें इनवाल्ड होगी लेकिन उसका नाम इसमें नहीं आएगा जहां कई लोग कह रहें intelligence का failure है हो सकता है हो सकता है क्योंकि intelligence is not 100% boss और अपने चार बच्चों को लेकर रहा है इन चार बच्चों का भी DNA टेस्टिंग होनी चीए कि इसके हैं कि नहीं मैं आपको बता रहा हूं मैं पहले भी demand कर चुको बंदा नहीं बेजा उन्होंने कोई आदमी न दोस्तों और जो intelligence agencies की ख़बर है ATS यानि की उत्तर प्रदेश पुलीस की anti-terror squad और intelligence bureau ने जो बातें बताई हैं आपकी आँखें फटी की फटी रह जाएंगी दोस्तों इस औरत को खास तोर से नेपाल में training दी गई थी कैसे आपको किस लहजे से बोलना है क्या आपका style होगा बोलने का और यह मैं day one से कह रहा हूँ day one से जब मैंने पहला वीडियो निकाला था अब तब देखना जब मैंने सीमा हैदर की बात करी थी मैं day one से कह रहा हूँ कि इसके बोलने का तरीका गलत है ठीक है मीडिया भी आपको यही बात बता रहा है अब इस बात के पुखता से वो लोग भारत आते हैं तो इनको voice and accent की मैंने कल के वीडियो मां समझाये था ना किस तरीके से MTI mother tongue influence MTI होता मैंने आपको समझाये था अगर मैं उत्रप्रदेश वाला हूँ और मैं अगर हिंदी बोलता हूँ तो खास लहजे से हिंदी बोलूँगा आपको पता लग जाएगा कि यूपी वाला है या फिर अगर कोई उत्रगंड का है वो हिंदी बोलेगा या फिर कोई तमिल नाडू का है वो हिंदी बोलेगा या फिर राजिस्थान का कहीं और का जो भाशा बोलेगा आपको पता लग जाएगा कि अच्छा भाई साव वहां के रहने वाले हैं दो मिनिट में आप पता लगा सकते हैं अगर आप भारतवासियों भारत में रहते हैं इसका एकसेंट ऐसा बनायेगा अब मैं आपको पढ़के बताता हूँ उसमें लिखा क्या है ना आपको मज़ा जाये तो सुनिएगा कैसे क्या दिमाग लगाया पाकिस्तान ने पकड़ा गया जलील हुआ वह बतालग है लेकिन क्या दिमाग लगाया बॉस ये तो देखो तारीफ तो करो इनकी ज़रा एक मिनट सीमा को प्रोफेशनल्स ने प्रोफेशनल्स ने उसकी हल्प करी तो लुक लाइक वोमेन फ्रम रूरिल इंडिया यानि कि उसकी वेश भूशा बदली कि आप ऐसे मत लगो हिंदुस्तानी ओरत ऐसे नहीं लगती जो गाउं में हिंदुस्तानी हिंदु वारत रहती है वो कुछ इस तरीके से वो तो सचन मीना बचारा बोला आदमे वो बोला क्या उसकी भी टाइट होने चीए भी उसकी भी स्कुरू टाइट करें सरकार लेकिन वो उसने गलती से मुझे बख दिया कि यह पाकिस्तानी है वरना कभी नहीं पकड़ी जाती यह कभी नहीं पकड़ी जाती दोस्तों सीमा ने क्या करा कि सीमा को पहने ट्रेणिंग दी गई कि तुमारा देखो लुक ऐसा होगा आप कभी भी देखना वो जब साड़ी पहनती है जिस तरीके से उस सर पे पल्लू रखती है यह टिपिकल उत्तर प्रदेश में खासतोर से वेस्टन यूपी में है ठीक है आपको जो लेडीज हैं महिलाएं हैं आपको ऐसी ही कपड़े पहनते देखेंगी आप देखें ना किस लेवल की ट्रेनिंग हुई है किस लेवल की ट्रेनिंग हुई है कि अब देखें साड़ी अलग है हमारी वही माताएं हमारी बेहने जो साउथ में पहनेंगी वो अलग पहनेंगी ठीक है जो उत्राखंड में हिमाचल में पहनेंगी यह अलग पहनेंगी उत्तर प्रिदेश में भी साड़ी पहनने के अलग अलग तरीके आप तो बोलेंगे नहीं वो साड़ी तो पहनने कई की तरीके नहीं नहीं अगर आप देखेंगे ध्यान से किसी ने किसी पाकिस्तानी ISI के अफसर ने इसके उपर इसको किस तरीके से आपकी वेजबूशा है आपको कैसे दिखना है how do you look like a woman from rural India not someone from a foreign country according to sources यह कह रहा है सूत्रों के साब से यह बताए गया दूसरी चीज़ सीमा और उसके बच्चों की जो लुक्स हैं उसको carefully fashion करा गया और उसको इस तरीके से बनाया गया कि अगर कोई security वाल चोटे बच्चे तो मासूम होते हैं तो उनको ऐसे माहौल में डाला गया अच्छा बच्चे क्या होते हैं बच्चे सीख लेते हैं बहुत जल्दी बच्चा कुछ भी होता है बहुत जल्दी सीख लेता हो तो हमारी उमर जब बढ़ जाती है फिर हम लोग सीख नहीं पाते ह कोई चीज नहीं हमें उतनी दिक्कत आती है सीखने में लेकिन बच्चे सीख जाते हैं तो बच्चों को एक ऐसे खास महौल में रखा गया ऐसा नहीं कि बच्चों की ट्रेनिंग करी गई लेकिन इंटारेक्ली ट्रेनिंग करे गई कैसे बच्चों को एक सकás माहल में रखा गया चोटा बच्चा एक साल का आप अगर दो साल का बच्च सब लोग रॉषियन बोलते और 24 घंटे रॉषशियन बोल रहे तो बच्चा वोई भाषा बोलना शुरू कर देगा वो भाषा बोलना बच्चा शुरू कर देगा तो यह वह में देखने की बात है दोस्तों कि यह हुआ क्या है यहां पर किस तरीके से उसके बच्चों तक को ट्रेनिंग करी है और कितना अंदर तक के मामला गया है तीसरी चीज यह कहते हैं कि जो human traffickers हैं जो इंसानों की तसकरी करते हैं जो मैंने पहला point बताया था उसके बारे में fluently आती है जबरदस तरीके से बोल लेती है कही जबाने सरफ Hindi नहीं हिंदी बोल लेती है औरदू बोल लेती है अंग्रेजी बोल लेती है एक फूइन दिकत नहीं इसको ऐसा निकिंग हिचक रही है हखळा रही है क्या हो गया ना तॉल यह बिल्कुल on the dot बोलती है mal partnerships कर रहा अच्छा जी अब intelligence agencies ने क्या करा है कि पहले से ही ऐसे जो smugglers थे वो Indian intelligence agencies के radar में थे अब ये जो ड्रैगनेट है ये जो पूरा जाल विछा रखा है उनके लिए ये इंडियन intelligence agencies ने और फेला दिया है कि पता लगाओ कौन-कौन है क्योंकि source में जाना है कि मैं आपको बताता हू ये human traffickers कहा है नेपाल में है ये भारत में तो है नहीं राइट अगर ये भारत में है नहीं ये नेपाल में है तो आपको नेपाल जाके स्रोत में देखना पड़ेगा और आपको नेपाली authorities से बातचीत करनी पड़ेगी वो हमारे दोस्त हैं नेपाली हमारे भाई हैं और पर लावा सीमा एदर जो है वो ATS और इंटेलिजन्स ब्यूरो के रेडार में है अपने डायरेक्ट कनेक्शन्स पाकिस्तानी आर्मी और इंटर सर्विसेज इंटेलिजन्स यानि पाकिस्तान की ISI के साथ यह भी पुखता तोर पर बोल रहे हैं यानि कि इंटेलिजन्स यहां तक मुझे पता है जहां तक मुझे भान लिजू कि यह क्योंकि मुझे इतना पता है कि वो लोग दूर-दूर रहके काम करते हैं उनके नाम कभी सुर्खियों में नहीं आते हैं कभी आपको हेड यद्माइन ने राउ ने है कर दिया ho Jagagmont के साथ इन्टराइक्ट तो भाई अगर इसमें राव इंवल्ड है तो फिर किसी को पता नहीं लगेगा और रॉइनवल्ड होगी इसमें मैं आपको बता रहा हूँ वो चानवीन में लग गए होंगे कई समय पहले जो मीडिया भी नहीं पता रही क्यों मीडिया खुदी नहीं पता होगा अच्छा जी सीमा और सचिन ने ये क्लेम करा है ये दवा करा है कि अपने चार बच्चों के साथ वो आई माई 13 में इस साल के 13 माई को वो आई नेपाल से इंडिया लेकिन पूरी CCTV की कवरिज देखी वहाँ पर CCTV लगे है पूरी CCTV की कवरिज निकाली वॉस एक-एक बंदे से पूश्टाच करी जो बॉर्डर पे गार्ड्स थे एक-एक बंदे से पूश्टाच करी है और सब के सब एक ही बात बोलते हैं कि सीमा गुलाम हैदर इस तारिक को नहीं आई मैं आपको फिर से बताता हूँ चीज कि आप लोगों को बात समझ में आ जाए कितना मोटा गेम है यह यह कितना तकड़ा गेम है सीमा हैदर यह कहती है कि वो 13 माई को भारत आई अपने प्रेमी सचन मीना के साथ रहने के लिए ग्रेटर नॉइडा लेकिन सारे सूत्र यह बताते हैं CCTV तो जूट नहीं बोलेगा चलो गाड से भी मिसनी होगा वाँ पर वैसे जो बॉडर पर लगा हुए अपना उससे भी मिसनी होगा लेकिन कोई बात नहीं CCTV तो CCTV 24 गंटे ओन रहता है recording रहती है CCTV देख ली भई 13 माई को सीमा गुला महदर चार बच्चों के साथ नहीं आई थी वो नहीं आई थी समझ गया आप तो ये भी बात उसकी जूटी है अब मैं आपको एक और चीज़ बताता हूं दोस्तों according to the agreement between India and Nepal the police of respective countries informed the intelligence agencies about the presence of any citizen of a third country यानि कि भारत और नेपाल में एक मुआइदा है एक understanding है कि अगर वहाँ पे आसपास जगे में कोई भी विदेशी नागरेख हो वो मैं यह नहीं कहा रहा कि वो ISI का है किसका है कोई भी विदेशी नागरेख हो आसपास के एरिया में तो एक दूसरे को बताते रहते हैं कि ब 100% Boss अगर आप यह सोचते हैं कि कि किसी को 110 परसंट यह पता ही लग जाएगा ऐसा कभी नहीं हो सकता एसा घहां पर चार-पांच लोग रहते हैं उस घर में छह साथ लोग रहती हैं वहाँ पर आपको पूरी घर की बात नहीं पता लग सकती हैं आप यह सोचते हैं कि 140-150 करो बताता हूं दोस्कों ना आपको मज़ा आजाए सुनके तो फिर नाम बदल देना मेजर का बहन के पास यह सीमा गुलाम हदर जो बहन है हमारी बहन के के पास दो वीडियो के सिट मिले वो जो मैं पहले बता चुका हूं आपको जिसमें उसकी शादी वादी का वो था कि गुलाम हदर के साथ चादी हुई है अब एक बात बताओ वो अपने पती को छोड़ कर आई और अपने चार बच्चों को ले कर आई इन चार बच्चों का भ एक दो इसके हूंगे हो सकता है एक दो ऐसी लेकर आई यो पाकिस्तान से उठाके राइट अब मैं यह कहना चारा हूं कि यह जो सीमा गुलाम है ठीक है यह दो वीडियो कैसे टलाई जिसमें उसकी शादी की काहानिया थी शादी की वीडियो कैसे बनाते लोग सीड़ी ये क्यों लेकर आई इसका मतलब क्या था वीडियो के सट लाने का भरत क्योंकि इसको पता था कि वो वीडियो के सट पकड़े जाएंगे और वो जानबूच के लेकर आई कि ये पकड़े जाएं और उसमें ये छुपाने की कोशिश नहीं करी कि वो पाकिस्तानी नागरिक है एक बार वो पकड़ी गई, पहले तो उसका ये मनसुवा था कि पकड़ी ना जाए, जब पकड़ी गई तो उसलिए डिनाई नहीं करा, वो डिनाई कर सकती थी, वो बोल सकती थी मैं यहीं पर और गाउं के दस लोगं करती थी, ऐसा तो हिंदुस्तान में लाखों गरोलों के जिनका कुछ पता ही नहीं है, कहीं और चली जाती, किसी गाउं में चली जाती, उत्तर प्रिदेश के इंदर और चली जाती, उत्तर प्रिदेश अतना बड़ा है, कहां पता लगना था किसी को, सची मीना का मुझ खुला, ये मामला अन्रैवल हुआ, अब देखिए, बहन ज से निकलें, वो दो वीडियो के से शादी के इसके अलावा, चार इसके पास मोबाइल फोन है, चार मोबाइल फोन, और ये बताती है, अपने आपको एक मासूम, कौन सी गाउं की और गाउं के आदमी के पास, शेहर के आदमी के पास, किसी के पास, चार मोबाइल फोन कौन मैं गाउं और शेहर की बात नहीं कर रहा है, मैं और आदमी की बात नहीं कर रहा है, लेकिन चार mobile phone किसी के पास होना बहुत rare है, जब तो कुछ गो property का काम नहीं हो, आजकल तो वह भी बंद होगे क्यों, dual sim और triple sim और quadruple sim पता नहीं क्या क्या, दुनिया भर की चीज़ें आज आने लगी है, मुझे भी नहीं पता, तो दोस्तों वो लोग रखते हैं, दो फोन रख लिए, किसी ने चार चार फोन अब इसके हैं, active, active चार फोन, ठीक है दोस्तों, इसके अलावा, सीमा गुलाम है जो हैं, बहन जी, बहन जी का क्या मामला है कि, इसके पास पांच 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 पाकिस्तानी पासपोर्ट हैं, बंदे के पास एक होता है, बहन के पास पांच हैं, पांच पासपोर्ट, पांच अलग नाम, पांच अलग शनाक्त, पांच अलग आइडेंटिटी, पांच अलग पैचान, बहरूपिया, मैंने बोला था ना, मैंने बोला था मेहरूपया दूसरा पासपोर्ट आपने निकाला को आपने बुला नहीं सीमा सिंग पाकिस्तानी हिंदू का नाम सीमा सब्सक्राइं इंडिया फिर तीसरा उसका नाम कुछ और चौटा कुछ और पांच मां और एक पासपोर्ट ने फॉत पासपोर्ट है खाली incomplete name and address कि पाकिस्तानी ISI ने बोला कि बेहन तू अपनी मर्जी से भर ली हो जो तेरे को बरना है जब तू फज जा और पांचो पासपोर्ट काम न करें हम छटा भी तेरे को दे रहे हैं ऐसा कभी होता है पासपोर्ट बॉस इतना strictly control होता है इतना strictly इंडिया में तो अभी बहुत efficient हो गया है आप पासपोर्ट आफ़ेस जाओ तो फटफट आपका काम हो जाता है ऐसा लगता है कि कोई corporate उसको run कर रही है और मैंने सुना है कि corporate उसमें involved भी है लेकिन now it has become very streamlined एक जमाने में तो नाथ से खुन निकल जाता था पासपोर्ट आफ़ेस जाने में वो सुश्मा जी के बाद ये मामला सेट हुआ है सुश्मा सुराद जी थी थी ना हमारी जो external affairs minister भगवान उनकी आत्मा को शांती थे उनके उनके आने के बाद ये मामला सेट हुआ है और जैशंकर साब ने तो स्टेरोड लगा दी इसमें लेकिन एक जमाने में नाथ से खुन निकल जाता था अब जाते है पासपोर्ट आफिस पूरे दो दिन आफिस से छुटी लेकर काम करवाना पड़ता था तब जाते और दलाल इसके अलावा एक आइटेंटिटी कारड है सीमा गुलाम हेदर का सेमा गुलाम हेदर का अब हैदने का प्रॉसस लगपग सेम होता है है आप बिना आधार काड के पासपोर्ट वन बनवा लोगे आप बिना residential address के घर के पता की proof के आप passport बनवा लोगे अपना बनवा लोगे आप बहन ने बनवाया और एक नीच चेचे बनवाई इसमें क्योंकि इसका पाकिस्तान का national identity card ही इसका पिछले साल का है यानि कि पिछले साल से एक दो साल से मनसूबा बनाये जा रहा कि जब गाउं की औरतों के बीच में चले तो कोई फरक ना पता लगा पाए कि ये कौन से गाउं की ये कैसी है इसकी भाशा ऐसी होगी इसकी जबान ऐसी होगी इस प्रकार से रहेगी इसके बच्चे इस तरीके से बातचीत करेंगे बढ़ा गेम है बहुत बढ़ा गेम है जबसे पाकस्तान की हवा नेकली है ना भारतिय सेनाने हवा निकल दी पाकस्तान System कर रहा है कि किस तरीके से और यार हर समय मैं आपको बता हूँ पता है फायदा इसमें क्या होता है किसी भी खुफ्या एगंसी को लोग यह बन्दा होता न सीमा गूलाम-हदर उमाना Benuk होता सलमान गुलाम हैदर सीमा की जगे सलमान होता है राइट मैं बता रहा हूं इसको उल्टा टांक के इसकी पता गड़ा देते हैं पर वो लेडी है वो और अब देखो न एक तो और पर शक नहीं जाता है यह बात मैंने कई जगे देखी यह दुख्तराने मिल्लत जो एक टे दुख्तराने मिल्लत इसी चीज़ का फाइदा उठाता था और मैं आपको बता रहा हूं 99% 99% ऑफ कश्मीरी विमन जो औरते हैं वो क्या चाह रही है वो यह चाह रही है हम पढ़ लें हम स्कूल चले जाए हम वकील बन जाए ठीक है हमारे बच्चे ठीक से पढ़ जाए हमा यह जाए तेरे मुद पे तिज़ाप ठेक देंगे मैं आपको सही बात बता रहा हूं अब की नहीं बात है कि पहले की बात है मैं आपको बता रहा हूं 8-10 साल पहले की जब यहां प ऐसा चलता था आसिया अंदर आवी ने तो आतंक मचा रखा था हिजाब में नहीं है बुरक्या नहीं पहनती पूरा उसने ऐसा कर दिया था आसिया अंधरावी ने औरतों के बीचे है इतना उसका टेरर था दुख्तराने मिल्लत एक ग्रूप वो रन करती थी अब तो पता नहीं का है उसको पता नहीं वेर इशी इस यह इसा होता है क्यों क्योंकि जो मैं बता रहा हूँ आपको अगर लश्कर वाला आएगा यह टिपिकल चीजें है यह टिपिकल चीजें होतीchas टिपिकल दोस्तों लश्कर ये तयाबब वाला आएगा न इंडियन आर्मी वाला ठोग देगा दूसे जैशे मुहम्मदवाला आया उपर हिजबुल उपर कोई और बंदा आया उपर सामने से औरत आई इंडियन आर्मी का जवान एक बार टेंटिटेव हो जाएगा कि बहुत से क्या हो गया सामने से औरत आ रही है मैं आपको आज लिख के दे सकता हूँ कि इसलिए कश्मीर पुलीस को वहाँ पे जेन के पुलीस को इंवाल्व करा है लेडी कॉंस्टेबल जेन के पुलीस की होती इसलिए होती है क्योंकि हमारे समाज में ऐसा है कि औरत की गवाई अगर दे दी ठीक है और मैं यह नहीं कह रहा कि औरतों के खिलाफ जलू नहीं होता बिलकुल होता है यह बात भी सच है लेकिन ये बात भी सच है कि अगर किसी ने भी बोल दिया ना है बंदा एक गलत है इसने मेरे साथ ये करा है ठीक है वो तो गया बंदा यार वो गया He is dead, he is gone ये दुख्तराने मिल्लत ये काम करवाती थी दुख्तराने मिल्लत एक स्पेसिफिक ग्रूप है मैं उस ग्रूप की बात कर रहा हूँ दुख्तराने मिल्लत ये स्टू डू देसन कश्मीर और यही चीज सीमा गुलाम हैदर को यहां पे कि आप बंदा नी बेजा उन्होंने कोई आदमी नी बेजा उन्होंने और बेजी कि उनको पता था कि इसका ज़ादा क्या कर लेंगे वो लोग यार और वो ज़ाइदी वाला है वो क्या करेगा और UPATS देखो UPATS ऐसा तो नहीं कि उसको लटा लटका के कूट रही है ऐसा तो बंदा होता तो अभी तक तो UPATS उसका कर चुकी होती तैंक यू लेकिन और रहत है आप प्रेशर जरूर डालोगे उसके उपर लेकिन एक लिमिट तक आप प्रेशर डालोगे तो भीए ये सब चीज़ें हो रही है यहां पर सीमा गुलाम हैदर को लेके ठीक है दोस्तों यही था मेरा आज का वीडियो अगर आप को वीडियो पसंद आए ना दोस्तों तो इस वीडियो को लाइक जरूर करिएगा हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए दल्यक अंदमाना बिलकुल मैं दूलियेगा दोस्तों जैहिंद वंदे मातरम भरत मातवी जैए